जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपने उद्देश्य के प्रति, अपने लक्ष्य के प्रति, अपने एम के प्रति बिल्कुल समर्पित है, जो कि आपका क्या है, छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर। तो छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर बनने के लिए आपको देखा जा रहा है कि आप बिल्कुल निरंतर मेहनत कर रहे हैं। बहुत सारे बच्चे जो है कमेंट बॉक्स में आंसर भी देते हैं जो मैं पूछता हूँ चलायमान रूप से पढ़ाते पढ़ाते, तो उन लोगों को मैं कहना चाहूँगा साथियों इसी प्रकार बने रहें, क्योंकि जो 25 जुलाई से 25 अगस्त तक के का जो सेगमेंट चलने वाला है एक स्मार्ट स्टडी वे पे और एक क्विक रिवीजन फॉर्मेट में, उसे बेहतर तरीके से कंप्लीट करें। क्लियर? और याद रखना है साथियों कि जो बच्चा पहली बार इस वीडियो को देख रहा है उससे मैं निवेदन करना चाहूँगा कि वो चैनल को सब्सक्राइब करे, देन बेल आइकॉन दबाए ताकि उसे नोटिफिकेशन मिल सके और वो अपनी तैयारी बेहतर से बेहतरीन करे और अपना जो है एक सीट 975 पदों की जो ये आपकी भर्ती प्रक्रिया में जो पोस्ट है उसमें एक सीट सुनिश्चित करे। क्लियर है? तो आइए देखें, सबसे पहले एक शुभ विचार पे चर्चा होगी। शुभ विचार किससे रिलेट करेंगे तो भर्ती प्रक्रिया से, और जो है हम आगे बढ़ेंगे अपने सत्र की ओर। तो आइए देखें कि इनसे तो भली भांति परिचित हैं आप, हमारे भारत के मिसाइल मैन, मिसाइल मैन कहे जाने वाले एपीजे अब्दुल कलाम साहब। और एपीजे अब्दुल कलाम साहब कहते हैं कि इंतज़ार करने वाले को सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कि कोशिश करने वाले छोड़ जाते हैं। याद रखिएगा साथियों, पेशेंस बहुत ज़रूरी है, लेकिन पेशेंस जो है वो हमारे प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए नहीं है। प्रतियोगी परीक्षाओं में हमें निरंतरता जो है वो बनाए रखना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारा विषय हमें कवर करना होता है और उन विषयों पे हमें अच्छी तरह से पकड़ बनानी होती है। जैसे कि अभी आप लोगों का प्रीलिम्स का डेट नहीं आया है तो इसका मतलब ये नहीं कि डेट जो है जब आएगा तब तैयारी करेंगे या दूसरी बातें, लेकिन याद रखिएगा अपनी निरंतरता बनाए रखिए, कोशिश जारी रखिए बेहतर स्तर बनाने के लिए अपनी शिक्षा का, और इंतज़ार किसी चीज़ का हमें नहीं करना है। आशा करता हूँ मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। आइए अब हम अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। साथियों, भारत का भूगोल, भारत का भूगोल का आज का टॉपिक है जनगणना, और जनगणना के साथ विविध रूप से जो प्रश्न पूछे जाते हैं, मिसलेनियस क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं भूगोल से, उन पे हम चर्चा करेंगे। लेकिन ये जानें कि अधिकतर ये देखा होगा आप लोगों ने कि जनगणना से हमेशा प्रश्न पूछा जाता है। तो क्यों पूछते हैं भाई जनगणना से? देखो, कोई भी परीक्षा है, पहले परीक्षा के बारे में जाने कि परीक्षा पूछ, परीक्षा में पूछता है ये प्रश्न, है ना, प्रतियोगी परीक्षाओं में जो है जनगणना से प्रश्न पूछे जाता है। तो परीक्षा लेने वाला जो है ना, वो आपके अनुभव का जो है आकलन करता है वो आपको देखेगा, समझेगा कि ये बच्चा किस स्तर का है, उसी के अनुसार तो है जो आपको पोस्ट मिलेगा, ठीक है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि उसको पता होना चाहिए कि भारत की भौगोलिक स्थिति और बाकी सारी चीज़ें, और साथ में भारत में जो जनगणना का कारक है, जैसे कारक पढ़ते हैं ना हम हिंदी में, ठीक है, कर्ता ने कर्म को करण से, और ये सब सारी चीज़ें है ना, तो वही कारक जो है, कारक अगर देखा जाए जनगणना का तो वो है साथियों क्या, जनसंख्या। और जनसंख्या का कारक क्या है? जनसंख्या का कारक है मनुष्य। और मनुष्य एक ऐसा जीव है पृथ्वी में जो कि अपने साधन के लिए, अपने मतलब बेहतरी के लिए कहा जा सकता है, एक सामान्य शब्द में समझे कि उसने एक कोयला रूपी चट्टान को ज़मीन से निकाल के उसका विदोहन करना सीख गया, मतलब उसका उपयोग करना सीख गया, और जो है आपका उसका मतलब क्या कहना चाहिए भाई, उसका उपयोग करना सीख गया, और उपयोग करने के साथ उसे जो है आधुनिकता की ओर ले गया, समझते हैं ना। तो मनुष्य इसका कारक है, किसका कारक है? आपका जनसंख्या का। और जनसंख्या किसका कारक है? जनगणना का। तो स्टूडेंट को पता होना चाहिए कि वर्तमान परिप्रेक्ष्य में या आपका जब जनगणना हुई है उस समय भारत की जनसंख्या कितनी थी, कितने लोग उसमें पढ़े लिखे हैं, कितने लोग जो है उसमें, कितनी महिलाएं हैं, कितने पुरुष हैं, ये सब सारी चीज़ों का आकलन पता हो है या नहीं है छात्र को, तो उस परिप्रेक्ष्य से प्रश्न पूछे जाते हैं। हम नॉर्मल वे पे पढ़ेंगे, सारी चीज़ों को याद करेंगे, फिर उसके बाद हम क्वेश्चंस भी करेंगे। क्लियर? आइए आगे बढ़ते हैं। देखो भाई, जनसंख्या, पॉपुलेशन, पॉपुलेशन देखा जाए तो भारत की जनसंख्या 2011 की जनगणना के अनुसार 121 करोड़ लगभग है ना, जो कि पूरे विश्व की जनसंख्या का 17.5% रही है ना। ये मैंने बताया आप लोग को कि भारत की जनसंख्या 121 करोड़ और ये जो है आपका पूरे विश्व की जनसंख्या का 17.5% रही है। और ये कितने वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैली हुई है, <laughs> मतलब कि भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर भारत का क्षेत्रफल है। तो साथियों, अगर कहेगा पूछेगा तो इतने से तो प्रश्न अगर बेसिक पूछा तो ठीक है, लेकिन प्रश्न पूछेगा कहाँ से कि भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, किस राज्य में सबसे कम जनसंख्या है, किस केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा संख्या और किस केंद्र शासित प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या है, तो ये याद होना जरूरी है। तो आप स्क्रीन में देख सकते हैं कि 20 करोड़ जनसंख्या उत्तर प्रदेश का है, जो कि भारत की सबसे बड़ी जनसंख्या के साथ विद्यमान है। क्लियर? जो आपका क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से चौथे नंबर का राज्य है। देन उसके बाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में 11 करोड़ है। सिक्किम में सबसे कम जनसंख्या है, जो कि 1975 में भारत के अधीन आया। कॉन्स्टिट्यूशन वाले पार्स पोर्शन में अच्छी तरीके से इसको समझाया जाएगा, ठीक है, पॉलिटी वाले में। तो आपका सिक्किम जो है आपका छः लाख जनसंख्या के साथ क्या है सबसे कम। उसके बाद आता है मिजोरम। देन केंद्र शासित प्रदेश में तो देखेंगे ओहो एक दशमलव छः सात करोड़ के साथ दिल्ली सबसे ऊपर में है। क्लियर। 2011 की जनगणना चल रही है ना, ये पूरा कंसेप्ट आपको 2011 की जनगणना से यहीं से प्रश्न पूछेगा आप लोग का, ठीक है। लक्षद्वीप में सबसे कम चौंसठ हजार, लगभग कुछ चौंसठ हजार जनसंख्या जो है लक्षद्वीप में निवास करती है, तो इसे याद रखना है। क्लियर। आइए आगे बढ़ते हैं। आप क्या है लिंगानुपात, सेक्स रेशियो। देखो साथियों कि आपका <coughs> सॉरी भारत में एक हजार पुरुषों में कितनी महिलाएं हैं उसी को क्या कहा जाता है आपका सेक्स रेशियो या आपका लिंगानुपात, ठीक है। बताया ना कि कितनी महिलाएं हैं कितने पुरुष हैं, इसका भी जानकारी पता है कि नहीं पता है, इसी परिप्रेक्ष्य तो क्वेश्चन पूछेगा भाई, ठीक है। और ईगो भी चेक करता है उसमें, कई क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो बहुत लेंदी होते हैं मैथ्स और रीजनिंग वाले पोर्शन। अब उसको बनाने के लिए भिड़ गया बच्चा, पहले देखा तो हाँ बढ़िया चाचा की मामा की लड़की का ये वो बहुत सारा प्रश्न पूछता है ना ऐसे, तो उसमें से बनाने उसको भिड़ गए, तो उसके लिए समय व्यर्थ कर दिया, जबकि आगे में और सरल क्वेश्चंस प्राप्त किए जा सकते थे और उसे बनाया जा सकता। सरल नहीं तो मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस मिल जाते आगे, लेकिन वो लेंदी वाले को बनाने के चक्कर में टाइम लगा देता है और क्या करेगा आपका पेपर को बिगाड़ के आ जाएगा। तो ये सब सारी गलतियां नहीं करनी, क्लियर। तो देखो भाई आपका <clears throat> आते हैं अपन कंटेंट की ओर। तो क्या बताया मैंने, प्रति 1000 पुरुष में महिलाओं की संख्या, तो प्रति 1000 पुरुषों में नौ सौ तिरालीस महिलाएं जो हैं भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार है। किसमें बोला मैं, ये ये भारत में है भाई, है ना, भारत में। अब अगर राज्यव्रत प्रश्न पूछ बैठा कि किस राज्य में सबसे ज्यादा लिंगानुपात है, किस राज्य में सबसे कम लिंगानुपात है, तो साथियों यहाँ देख सकते हैं केरल राज्य है जहाँ सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, एक हज़ार मतलब आपका लिंगानुपात है प्रति एक हज़ार पुरुष में एक हज़ार चौरासी आपकी महिलाएं हैं, ठीक है, मतलब महिलाएं हैं, क्लियर। तो ये याद रखना है। अब सबसे कम लिंगानुपात देखो भाई कहाँ है, हरियाणा में 879 महिलाएं हैं प्रति 1000 पुरुष में। फिर जम्मू कश्मीर है ना सबसे कम में। तो ये और दो दो डाटा रख दिए गए हैं, तो यहाँ से भी प्रश्न अगर आए तो हमसे नहीं छूटना चाहिए। <clears throat> पुडुचेरी में सबसे ज़्यादा, जो कि हमारे भारत का केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, चार भागों में विभक्त है ये। <coughs> तो यहाँ जो है सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए लिंगानुपात है, क्षमा चाहूँगा गला थोड़ा ख़राब है आज, तबीयत नासाज है थोड़ी, तो देख सकते हैं आप एक हज़ार सैंतीस जो है आपका यहाँ लिंगानुपात है, मतलब एक हज़ार सैंतीस महिलाएं प्रति एक हज़ार पुरुषों में विद्यमान है। उसके बाद दमन दीव में सबसे कम है, ठीक है, कितना आपका 618 महिलाएं प्रति 1000 पुरुष में। क्लियर है इतना, तो ये याद रहना जरूरी है। आगे बढ़े साथियों, आओ जनसंख्या वृद्धि दर।
इसे कहा जाता है आपका ग्रोथ रेट, जनसंख्या का जो ग्रोथ रेट कहा जाता है इसे। तो ये कैसे होगा ये देखेंगे हम। देखो साथियों, प्यारे साथियों, दरअसल बात यह है, इसे एकदम आसानी से समझा जा सकता है कि हर 10 साल में जो है क्या होता है, जनगणना होती है। भारत में 2011 की जनगणना 15वीं जनगणना थी, लेकिन अगर आज़ादी के बाद पूछेगा तो 7वीं जनगणना थी। दरअसल बात ऐसी है साथियों की कहानी है 1872 की, जब आपके एक मतलब आपके वायसराय थे, वो थे कौन आपके आ, मतलब लॉर्ड मेयो। लॉर्ड मेयो 1872 में सबसे पहले जो है आपका जनगणना स्टार्ट किए। उसके बाद जो आते हैं आपके 1881 में लॉर्ड रिपन, तो रिपन ने रिबन काटा 1881 में, और सबसे पहले नियमित जनगणना जब स्टार्ट हुई तो आपका कब से स्टार्ट हुई, आपका 1881 से, ये याद रख सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेगा सीधा। तो साथियों याद रखना है कि अगर 1872 से काउंट करें तो 15वीं जनगणना थी, सीधा व्यापम प्रश्न पूछा है एक बार, ठीक है, प्रश्न रखा गया है, आप देखेंगे। अब जो है आपका आज़ादी के बाद पूछ दिया तो 7वीं जनगणना याद रखना है, ठीक है, काउंट कर सकते हैं, तुरंत काउंट करो। तो अब देखो जनसंख्या वृद्धि दर, तो हर 10 साल में जनसंख्या वृद्धि दर काउंट की जाती, मतलब आपका 10 साल में जनगणना होती है। और अगर 2000 की जनगणना हुई, एक एग्जाम्पल लेना है कि 2000 में एक बार जनगणना हुई, उसके बाद 2011 में जनगणना हुई, तो या जनगणना बढ़ेगी, आपका जनसंख्या बढ़ेगी या जनसंख्या कम हो जाएगी। तो जनसंख्या अगर कम हुई तो जो प्रतिशत है वो आपका नकारात्मक लिया जाएगा, माइनस में काउंट किया जाएगा। अगर बढ़ गई तो प्रतिशत क्या करेंगे, उसमें बढ़ा के करेंगे। इन्हीं का अंतर क्या कहलाता है आपका जन, जन, जनसंख्या वृद्धि दर। जैसे मैं बता रहा हूँ, फिर से एक बार समझो, ठीक है, ऐसे नहीं समझ में आया होगा तो 2000 में जनगणना हुई, फिर 2011 में जनगणना हुई साथियों, ठीक है। अब मान के चलो 2011 में जन जनसंख्या थी 100, अब 2011 में बढ़ गई आपका 2000, सन 2000 में थी 100 और सन 2011 में हो गई 100 आपका 12, ठीक है। तो ये 12 क्या है, बढ़ी है जनसंख्या, तो 12% क्या हो जाएगा, ये बढ़ी है, ठीक है। तो इसका जो है आकलन करा जाता है इस प्रकार से, ठीक है। तो आइए अब देखें कि किस राज्य की जनसंख्या कितनी बढ़ी है। देखो भाई, जनसंख्या वृद्धि अगर देखा जाए प्रतिशत के तौर पे तो आपका मेघालय में सबसे ज़्यादा जनसंख्या, यहाँ से सीधा पूछता है, और आपका माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स जनसंख्या जो है, जनसंख्या प्रतिशत बढ़, मतलब आपका नकारात्मक रूप से काउंट किया गया। तो कब काउंट किया गया आपका नागालैंड में 2011 में, जो कि माइनस, माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट था, ठीक है। फिर दादर नागर हवेली में देखेंगे जनसंख्या वृद्धि सबसे ज़्यादा केंद्र शासित प्रदेश में, और लक्षद्वीप में आपका 6.3 के साथ सबसे कम जनसंख्या वृद्धि ऐसे आकलित किएंगे। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे याद रखना अनिवार्य है।
साक्षरता दर, लिटरेसी रेट क्या है भाई? लिटरेसी रेट तो साक्षरों की संख्या बटे सात वर्ष से अधिक आयु वाली जनसंख्या, ऐसे आकलित किया जाता है। तो याद रखिएगा कि 2001 में साक्षरता दर थी हमारे भारत की। साक्षरता दर मतलब कि लिटरेट पर्सन, बताया ना कि कितने लोग पढ़े लिखे हैं, कितने लोग अनपढ़ हैं, ये सब सारी चीज़ों का आकलन करना है। तो अगर चौहत्तर दशमलव, ये गलत होगा भाई, है ना, ये गलत है, चौहत्तर दशमलव शून्य चार प्रतिशत लोग अगर पढ़े हुए हैं तो आपका कितना हो जाएगा, लगभग लगभग छब्बीस प्रतिशत जैसे लोग जो हैं वो आपका क्या होगा, अनपढ़ हैं, है ना। तो इस प्रकार से आकलित किया जा सकता है। तो आपका यहाँ आप इसे पढ़ सकते हैं इस प्रकार से। तो ये याद रखना जरूरी है, ये डाटा प्रश्न पूछा है भाई व्यापम में। क्लियर, आगे बढ़े, आओ साक्षरता दर देखें। ठीक है, साक्षरता दर अभी बताया कि वो भारत के परिप्रेक्ष्य का था। अब यहाँ देखो राज्यवत साक्षरता दर, तो चौरानवे प्रतिशत के साथ केरल महोदय सबसे आगे में, अभी भी वर्तमान में वही होगा, ठीक है, अगर जनगणना हुई तो। उसके बाद मिजोरम है, ठीक है, यहाँ से प्रश्न पूछा हुआ है इक्यानवे परसेंट, इक्यानवे पॉइंट थ्री परसेंट के साथ, इकसठ पॉइंट एट परसेंट के साथ हमारे महोदय है बिहार, सबसे कम आपका लिटरेसी रेट। उसके बाद है आपका अरुणाचल प्रदेश और लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग मिलेंगे। उसके बाद दादरा नगर हवेली में जो है इस प्रकार से छिहत्तर दशमलव दो, जो कि आपका केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे कम है। ठीक है, अब देखो जनसंख्या घनत्व, अब ये क्या होता है भाई, इसे समझ लेते हैं, एकदम आसान भाषा में समझना है। भारत है बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल के साथ, और प्रति एक हजार किलो, एक, एक किलोमीटर वर्ग में, मतलब कि एक किलोमीटर क्षेत्र में, वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में, सॉरी कितना, एक किलोमीटर वर्ग क्षेत्र में, मतलब एक किलोमीटर स्क्वायर में जितने लोग निवासरत हैं वो जो है आपका जनसंख्या घनत्व कहते हैं। जैसे ये हो गया आपका, यहाँ एक और हम बना देते हैं वर्ग, ठीक है, ये भी इसी के बराबर समझना है ना, छोटा नहीं है, ठीक है, ये भी एक एक किलोमीटर का है। तो अगर मान के चलो यहाँ पचास लोग रह रहे हैं, ठीक है, यहाँ जो है आपका लगभग लोग रह रहे हैं साठ लोग, तो इन दोनों को अगर काउंट किया जाएगा एवरेज तो कितना होगा आपका, तो इन दोनों का एवरेज हो जाएगा आपका कितना, एक सौ दस बटे दो कर देंगे तो दो पंचे दस, दो पंचे दस, तो पचपन व्यक्ति इन दोनों के बीच में रहेंगे। दोनों का आकलन किए तो वैसे ही भारत का अगर आकलन किया गया है तो साथियों याद रखिएगा, भारत का अगर जनसंख्या घनत्व बोलेगा तो वह है आपका तीन सौ बयासी वर्ग किलोमीटर प्रति व्यक्ति रहते हैं, प्रति व्यक्ति जो है, सॉरी व्यक्ति रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर में, क्षमा चाहूँगा, सभी व्यक्ति जो है मतलब आपका हर मतलब तीन सौ बयासी व्यक्ति जो है वो आपका रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में। क्लियर है। तो आइए देखें राज्यव्रत हम देखें इसे, तो ग्यारह सौ छः के साथ बिहार महोदय सबसे ज़्यादा है, ठीक है, ग्यारह सौ छः लोग जो है इसमें के प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में रहते हैं।
उसके बाद देखें आपका पश्चिम बंगाल, तो पश्चिम बंगाल में आपका सेकंड नंबर में है। यहाँ से प्रश्न हमेशा पूछता है, पश्चिम बंगाल को पूछेगा, बिहार सबको पता चल गया है आप, लेकिन पश्चिम बंगाल कितना है, एक हज़ार अट्ठाईस लोग, ठीक है। तो आपका आगे बढ़ें, अरुणाचल प्रदेश में सबसे कम, क्यों भाई, पर्वतीय क्षेत्र है, ठीक है, फॉरेस्ट वाला एरिया है अधिकतर। मिजोरम सेकंड नंबर में। केंद्र शासित प्रदेश में दिल्ली में ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस अपवादित है, ये मतलब अपवादित है मतलब कि थोड़ा सा मतलब क्या है, अलग टाइप का है, तो ये इसे याद रखना ना भूलें। अंडमान निकोबार केंद्र शासित प्रदेश जहां छियालीस लोग जो है प्रति एक किलोमीटर वर्ग, एक किलोमीटर वर्ग क्षेत्र में जो है रहते हैं। क्लियर, आगे बढ़ें। अब देखो भाई एसटी जनसंख्या, तो एसटी जनसंख्या अनुसूचित जनजाति 10 करोड़ है जो है आपका 2011 जनगणना के अनुसार। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा और केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप में सबसे सबसे ज़्यादा यहाँ है, ठीक है। सबसे कम तो ऐसा आकलित नहीं है, है भी डाटा, लेकिन यहाँ से जो है प्रश्न पूछा जाता है। तो मध्य प्रदेश जो है आपका सबसे ज़्यादा और लक्षद्वीप वाला एरिया सबसे यहाँ ज़्यादा मिलेंगे एसटी जनसंख्या। क्लियर। शेड्यूल ट्राइब्स 2011 की जनगणना के अनुसार एससी एससी जनसंख्या जो है 20 करोड़ के आसपास है और ये जो है आपका उत्तर प्रदेश में कहा जाएगा तो ये सबसे ज़्यादा यहाँ जो है आपकी एससी जनसंख्या है, लेकिन अगर प्रतिशत में बोल देगा तो प्रतिशत में पंजाब में, ठीक है, क्लियर है। प्रतिशत में पूछेगा तो पंजाब और सबसे ज़्यादा बोलेगा तो आपका कहाँ, आपका उत्तर प्रदेश में। क्लियर, आगे बढ़ें। भारत में पहली, अब प्रश्न स्टार्ट होता है भाई, देखो एकदम सोच समझ के बनाना है ना। देखो भारत में पहली समकालिक जनगणना कब आयोजित की गई थी, तो ये याद रखिएगा यही समकालिक है जिसे नियमित जनगणना भी कहा जाता है। तो लॉर्ड रिपन के समय में स्टार्ट हुआ था साथियों, क्या अठारह सौ इक्यासी में मैंने आप लोग को बताया नियमित जनगणना या आपका समकालिक जनगणना। क्लियर है इतना, आगे बढ़े आइए। वर्ष 2011 में निम्नांकित में से कौन सा राज्य कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या के अनुपात के संदर्भ में देश में सबसे कम नगरीकृत जनसंख्या है? तो याद रखना है साथियों, सबसे कम नगरीकृत जनसंख्या आपका कहाँ मिलेंगे, हिमाचल प्रदेश महोदय में। क्लियर है, हिमाचल प्रदेश में याद रखना सबसे कम नगरीय जनसंख्या। ठीक है, आगे बढ़े आइए। अगला प्रश्न है हमारा साथियों, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? देख लेते हैं भाई। ठीक है, भारत में सबसे कम लिंगानुपात पुडुचेरी का है, तो पुडुचेरी का नहीं है भाई। देखो यहाँ बताया था ना लिंगानुपात सबसे कम कहाँ गए भाई लिंगानुपात महोदय, ठीक है, कहाँ ये रही आपकी लिंगानुपात। तो लिंगानुपात सबसे कम कहाँ है आपका, केंद्र शासित प्रदेश में कहा जाएगा तो आपका क्या है, सॉरी इसमें राज्य में देखें तो सबसे कम जो है हरियाणा में, सॉरी ये तो दिखा है हरियाणा में है ना कि क्या बोलते हैं, कहाँ है आपका लिंगानुपात सबसे कम आपका हरियाणा में है। और यहाँ क्या है आपका हरियाणा दिख रहा है क्या प्रश्न में? कहाँ गए महोदय? ये थोड़ा फोकस कम रहता है भाई यहाँ से ना, तो हिमाचल प्रदेश वापस आ गए हैं। ठीक, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम लिंगानुपात पुदुचेरी का है, ये बिल्कुल गलत है, केंद्र शासित प्रदेशों में अलग है। सभी राज्यों में उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक आबादी है, तो यही तो कथन सत्य सही होगा भाई। ठीक है, बाकी कथन को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में साक्षरता दर क्या है? तो मैंने बताया था चौहत्तर दशमलव चार प्रतिशत भारत की क्या है आपकी साक्षरता दर। ठीक है, अभी बढ़ गई होगी साक्षरता दर। क्लियर, आगे बढ़े। महिलाओं की साक्षरता दर सबसे अधिक किस राज्य में है? तो याद रखिएगा साथियों, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, किसी की भी अगर साक्षरता दर का अगर प्रश्न पूछा जाए तो केरल ही आंसर लेना है। ठीक है, केरल में जो है आपका क्या है सबसे अधिक लिटरेसी रेट। क्लियर, आगे बढ़ें, आइए। भारत में 2011 की जनगणना का क्रम क्या था? प्रश्न व्यापम में पूछा गया है और ये है आपका पंद्रहवीं जनगणना विभाग द्वारा आंसर भी लिया गया है। क्लियर, बहुत सारे लोगों का मत होगा कि 1881 से नियमित चालू हुआ है तो चौदह नंबर का है, लेकिन साथियों जनगणना तो प्रारंभ हो चुका था आपका 1872 में मेयो के काल में, तो पंद्रहवीं जनगणना याद रखना है, गलत नहीं करना है इसको। क्लियर, आगे बढ़े। लेकिन आज़ादी के बाद क्या बताया मैंने, सातवें नंबर का या सातवें क्रम का जो है आपका जनगणना था। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। वर्ष 2011 में भारत की जनसंख्या क्या थी? देख लो भाई, आंसर लगाओ। ठीक है, आगे बढ़े, आइए। भारत में किस राज्य में जनसंख्या 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम है? भारत में जनसंख्या 2011 जनगणना सबसे कम है। ठीक है, तो किस में है भाई? तो याद रखिएगा जनसंख्या सबसे कम है आपका सिक्किम की। किस में है? सिक्किम में। बताया था ना। अरे भाई महोदय, ये तो मैंने आपको स्टार्टिंग में कराया है, कहाँ गए ये जनसंख्या? ये रहा सिक्किम, 6 लाख के साथ सबसे कम। क्लियर, आगे बढ़े। अगला प्रश्न है, जननांकीय संक्रमण की कौन सी अवस्था जनसंख्या में तीव्र वृद्धि को बदलाती है? देखो भाई, ये प्रश्न बहुत पेचीदा है, लेकिन 5 चरण होते हैं आपके किसके, यहाँ दिख सकते हैं महोदय, जननांकीय संक्रमण आपकी जनसंख्या की, जिसमें आपका भारत का जो आपका स्थिति है इसी के अनुसार इसे पूछा गया। मैं बताया ना कि स्थिति पूछेगा, आपको चेक करेगा। भारत की स्थिति है द्वितीय अवस्था, जिसमें मृत्यु दर कम होती है और आपका क्या होता है, जन्म दर बढ़े रहता है। क्लियर, और आपका प्रथम अवस्था में तो पूछो मत। ठीक है, तो इसीलिए हमें क्या है, अपनी पॉलिसी मतलब जनसंख्या को कंट्रोल में रखना है और बेहतर तरीके से अपना जीवन यापन भी करना है, अपना स्तर भी बेहतर बना के रखना है। क्लियर है, आओ आगे बढ़ें।
अगला है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता प्रतिशत अधिकतम है? तो देखो भाई, साक्षरता प्रतिशत केंद्र शासित प्रदेश पूछ दिया है, ठीक। आओ लेके चलता हूं नक्शे के तरफ। लिटरेसी रेट, साक्षरता दर कहाँ गए महोदय? ये केंद्र शासित प्रदेश में, तो लक्षद्वीप में सबसे ज़्यादा है। क्लियर? तो लक्षद्वीप क्या होगा, इसका आंसर होगा। अगर लक्षद्वीप नहीं होगा तो आओ मैं बता रहा हूँ आंसर क्या होगा। कहाँ गए महोदय? ये था आपका, फिर उसके बाद ये था, ये रहे लक्षद्वीप महोदय, ठीक है। तो लक्षद्वीप में सबसे ज़्यादा। क्लियर है? आगे बढ़े, आइए। पुडुचेरी लेते अगर वो नहीं रहता तो ठीक। आगे बढ़ते हैं। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में केरल के बाद किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? किसमें है सबसे अधिक? मिजोरम महोदय, बताया था ना, केरल के बाद मिजोरम, ठीक है। रिवाइंड करके देखो वीडियो या स्क्रीनशॉट ले लेना उसका। आगे बढ़े। 2011 की जनगणना के अनुसार शहरी जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत जिस राज्य में पाया गया है वो दिल्ली नहीं है। 2011 जनगणना के अनुसार महाराष्ट्र भी नहीं है, पश्चिम बंगाल भी नहीं है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अगर कहेगा कि सबसे ज़्यादा शहरी जनसंख्या कहाँ है, तो सबसे ज़्यादा शहरी जनसंख्या कहाँ है? गोवा में है, ठीक है। घूमने जाते हैं ना बहुत सारे लोग, अभी नहीं जाना घूमने के लिए, ठीक है। पहले बन जाओ अधिकारी तो खुद जो है भेजेंगे किसी न किसी केस में बाहर, है ना। अभी सिर्फ किस में ध्यान देना है? अभी सिर्फ पढ़ाई में ध्यान देना है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। ये किस जनगणना वर्ष में भारत में नकारात्मक वृद्धि दर्ज की गई थी? तो हिंदू वर्ष भी कहा जाता है इसे। 1921 में प्लेग की बीमारी फैली थी, असहयोग आंदोलन भी इसी से संबंधित है। 1920 के समय में प्लेग फैला हुआ था और इस समय जो है बहुत ही मृत्यु दर बढ़ गया था और इसी में ही जो है नकारात्मक आपका क्या देखा गया था, नकारात्मक वृद्धि दर्ज की गई थी इसमें, जनगणना में। क्लियर? आगे बढ़ें, आइए। वायसराय कौन थे बताओ 1920 के समय में, ठीक है। आधुनिक भारत का इतिहास भी कवर कराया जाएगा, टेंशन नहीं लेने का, ठीक। तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लगभग कितने तहसील हैं? ये तो बहुत ही मतलब अजीब सा प्रश्न, लेकिन पूछा गया है व्यापम में भैया, तो याद रखिएगा 5000 से 6000 इसका आकलन किया गया है, वर्तमान में बढ़ गया होगा, लेकिन 5000 से 6000 जो है आपका रेशो रहेगा, ठीक है। छत्तीसगढ़ में कितने तहसील है बताओ, बहुत विवादित प्रश्न पूछा हूँ। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। भारत की जनगणना सभी उसमें तहसील में अभी फंस जाएंगे, लेकिन जो है आपका मैं अभी नहीं बताऊंगा, मैं आप लोग को बाद में बताऊंगा। क्लियर? भारत की जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में साक्षरता का प्रतिशत सबसे कम है? आंख बंद करके बिहार लगाना, ठीक है। कहाँ का है? बिहार का। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। ये आगे बढ़ते हैं कि आपका राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के मुख्य बिंदु थे, सन 2000 के क्या मुख्य बिंदु थे, ठीक है, देख लो। शिशु मृत्यु दर पर कमी बिल्कुल सही है, जन्म एवं विवाह का पंजीकरण ये भी सही है, वर्ष 2014 तक के बच्चों के अनिवार्य निःशुल्क शिक्षा ये भी सही है, है ना, इसको आप संविधान संशोधन से मत जोड़िएगा, ये भी है उसके अंतर्गत आया था, उपरोक्त में से सही आंसर होगा इसका। क्लियर, आगे बढ़े, आइए साथियों, वर्ष 2011 की जनगणना में भारत की जनसंख्या घनत्व क्या है? बताया हूं ना, तीन सौ बयासी प्रति वर्ग किलोमीटर कितने लोग रहते हैं वो बताया था। क्लियर, तीन सौ बयासी होगा इसका आंसर। आगे बढ़े, आइए। जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? बताओ भाई, सबसे जनसंख्या घनत्व। चलो यहाँ बता देता हूँ मैं आंसर, बिहार तो है, लेकिन अगर बिहार ऑप्शन में नहीं दिए रहता तो क्या बोलता, बताओ कमेंट बॉक्स में आंसर। क्लियर, तो आपका जो भी होता वो बताओगे, तो बिहार इसका आंसर होगा। क्लियर, सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व। भारत में के लिए धारित विकास लक्ष्य के अंतर्गत 2030 तक मातृत्व मृत्यु मृत्यु अनुपात में प्रति प्राप्ति का क्या लक्ष्य है? मतलब कि आपका मातृत्व मृत्यु अनुपात जो है उसका क्या है? दरअसल साथियों क्या है, इसको समझना है प्रश्न को पहले, कि प्रसव पीड़ा मतलब जब माताएं गर्भवती होती हैं तो आपका प्रसव पीड़ा हो गई और आपका साधनों का अभाव भी होता है, मतलब कि लेक ऑफ, मतलब हमारे पास जगह नहीं रहती है, मतलब कमी होती है जिस प्रकार से कि गांव में नहीं पहुंच पा रही है सेवाएं। अभी तो बहुत ही एडवांस हो गया है लेकिन उतना भी नहीं हुआ है, ठीक है। तो याद रखना है कि ये सब सारी चीज़ों का लक्ष्य रखा गया है सत्तर, ठीक है, सत्तर तक के हो जाए। अरे भाई सत्तर भी क्यों रखे हो, जीरो होना चाहिए, है ना, होना चाहिए ना जीरो, किसी के मृत्यु ना हो भाई। तो अभी वर्तमान में 103 है, लेकिन मातृत्व मृत्यु दर का जो है सत्तर का लक्ष्य रखा गया है। लेकिन जो है अगर बेहतर तरीके से और एडवांस लेवल पे अगर काम किया जाए, जैसे पीपीपी मॉडल बेहतर है इस प्रक्रिया में, जो है ये नहीं होने देगा, ठीक है। अगर सर, सरकार उसके साथ कोलेबरेट कर ले अच्छी तरह से, तो आपका ये भी लक्ष्य उन लोग को ज़्यादा दिन नहीं लगेगा भाई। मतलब कहने का मतलब ये है कि महिलाएं जो है वो प्रसव पीड़ा की वजह से और अभाव की वजह से जो है उनकी मृत्यु हो जाती है, तो उसको कम करना अनिवार्य है भाई, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। एक तरफ तो हम जनसंख्या कम करने की बात करते हैं कि जनसंख्या कम करने की नहीं, जनसंख्या का मतलब मेंटेन रहे, और एक तरफ जो है इस प्रकार के लक्ष्य बेहतर है, लेकिन ज़ीरो होना चाहिए भाई, है ना। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम क्या है? तो उन्नीस सौ छप्पन में बना बार्क में, याद रखिएगा अप्सरा नाम था। बार्क का फुल फॉर्म बताओ चलो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अनुसंधान केंद्र से प्रश्न पूछे जाते हैं तो इसीलिए जो है अनुसंधान केंद्र को भी याद करते जाओ, ठीक है। पर्टिकुलर कहाँ कहाँ कौन कौन से है और उसका फुल फॉर्म भी, ठीक है। बार्क का बताओ भाई आप क्या बोलते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। स्टार्टिंग बता देता हूँ, भाभा, ठीक। आगे बढ़ते हैं ये मानव भूगोल के जनक किसे कहा जाता है? तो फ्रेडरिक रेटजेल। सीधा सीधा प्रश्न तीन बार दोहराया गया है अभी तक के पाँच सालों में, दो से तीन बार, तो याद रखना फ्रेडरिक रेटजेल मानव भूगोल के जनक। आगे बढ़े, भारत के प्रथम मेट्रो रेल शुरू हुई तो कहाँ शुरू हुई भाई? कोलकाता में सबसे पहले भारत में मेट्रो रेल प्रारंभ हुई थी। ठीक है, आगे बढ़े, आइए साथियों, भारत में बाढ़ नियंत्रण कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? भारत में बाढ़ नियंत्रण कार्यक्रम जो है आपका उन्नीस सौ चौवन में शुरू की गई थी और आपका बाढ़ नियंत्रण के साथ <clears throat> जो है आपका दिल्ली में इसका मुख्यालय है, तो इस प्रकार से इसे याद भी रखना है। अभी कोरिया में मतलब आपका सरगुजा संभाग में वो आया है, भूकंप आया है, अट्ठारह दिन में दूसरा था भाई, तो उसमें बहुत सारे श्रमिकों का भी है जो है क्षति हुई, लापता भी हैं कुछ लोग, तो इसको भी जो है करंट लेवल पे बेहतर तरीके से तैयार करिएगा। क्लियर है? ठीक है, आओ चलो आगे बढ़ते हैं। हरित राजमार्ग का लक्ष्य क्या है? तो हमारे उस 2015 में बना था ये, तो वर्तमान के नितिन गडकरी ने इन्हें स्टार्ट किया था। तो हरित राजमार्ग का लक्ष्य है वृक्षारोपण। क्लियर, मतलब भारत का जो है आपका आसपास पौधों और वृक्षों का लगाना। डिंडीगुल नाम है, डिंडीगुल क्या है भाई? तो तमिलनाडु में एक नगर है जिसका नाम है डिंडीगुल। इसको बताओ, हैदर अली के समय का है आपका, तो इसके बारे में याद रखना है। डिंडीगुल तमिलनाडु में एक नगर है, हैदर अली के समय में ये जो है स्थापित हुआ था, तो आपको इतिहास में देखने को मिलेगा, ये पढ़ेंगे तो आप। ठीक, टिड्डिया भारत में प्रवेश करती है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। कालीकट नगर को किस नाम से जाना जाता है? कालीकट नगर को आपको कहा जाता है कोझिकोड। वो वाला टिड्डी वाला प्रश्न कराने का तात्पर्य क्या था भैया? कुछ वर्षों पहले जो है प्रताड़ित रहा है भारत का पंजाब वाला क्षेत्र, ठीक है, आपकी रबी की फसल होती है, ठंडी के समय में वहाँ बोया जाता है गेहूँ वगैरह, उससे बहुत प्रताड़ित हुए थे किसान लोग, तो उधर से आए थे टिड्डी लोग पाकिस्तान तरफ के क्षेत्र से। आगे बढ़े, आइए। फेणी काजू निर्मित पेय किस राज्य से संबंधित है? चलो बताओ कहाँ से संबंधित है? गोवा से। ठीक है, ये जो है उस प्रकार का पेय पदार्थ है, मतलब जिस प्रकार का होना चाहिए, तो ये कहाँ का प्रसिद्ध, तो पेय पदार्थ से प्रश्न पूछा जाता है। जैसे हमारे यहाँ सल्फी ताड़ी और ये सब सारी चीज़ें होती है ना, वैसी ये फेड़ी काजू कहाँ का है? गोवा का है। ठीक, आगे बढ़े, आइए। सेहत के लिए हानिकारक है भाई, है ना, मैं किसी प्रकार का कोई भी मतलब प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ उसका। लघु मुंबई के रूप में जाना जाता है, तो इंदौर को लघु मुंबई के नाम से जाना जाता है साथियों। ठीक है, आगे बढ़े, आइए। निम्नलिखित में से किस शहर को भारत का डेट्रॉइट कहा जाता है? तो याद रखिएगा ऑटोमोबाइल एजेंसी, ये सब सारी की वजह से चेन्नई को जो है आपका भारत का डेट्रॉइट कहा जाता है। क्लियर है, आगे बढ़े, आइए। सीधा व्यापम का प्रश्न है भाई ये, सीधा क्लियर। उत्तरी ध्रुव पर स्थित भारतीय रिसर्च सेंटर का क्या नाम है? तो इससे पहले जानना जरूरी है कि बहुत सारे आपके क्या है रिसर्च सेंटर है, तो आपका आर्टिका, ठीक है, आर्टिका में याद रखना है। क्या लिख दिया भाई मैं, हम्म हम्म इधर से फोकस बहुत कमज़ोर हो जाता है ना ज़्यादा, इसमें थोड़ा सा भी आओगे तो चश्मा लग गया मेरे को। अंटार्कटिका, ठीक है, अंटार्कटिका लिखा है, बोला ना फोकस इधर से कमज़ोर है और स्पेलिंग वगैरह में कुछ मिस्टेक होगा तो क्षमा चाहूँगा उसके लिए, ठीक है। तो अंटार्कटिका में क्या है आपका, मैत्री, मैत्री, भारती और आपका गंगोत्री, ये रिसर्च सेंटर है हमारा कहाँ, अंटार्कटिका में, ठीक है, अंटार्कटिका में। और याद रखना है साथियों, ये जो है आपका हमारा <laughs> उत्तरी ध्रुव, मतलब कि आपका आर्कटिक महासागर के क्षेत्र में याद रखना है, हिमाद्री नाम है इसका, क्या नाम है, हिमाद्री। तो ये चारों याद होना चाहिए, प्रश्न हमेशा पूछता है। आगे बढ़े, आइए। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान कहाँ है? तो आपदा प्रबंधन संस्थान कहाँ है? नई दिल्ली में है। आपदा से मैंने क्या बताया कि उत्तर में अभी भूकंप आया हमारे छत्तीसगढ़ में, ठीक है। अगला प्रश्न है साथियों, सूची एक को सूची जो सूची दो से सम्मिलित कीजिए। अच्छा, जनजाति से संबंधित प्रश्न है, कराया भी हो गया होगा, ठीक है। तो एक बार फिर से देख लिए, विविधात्मक रूप से ऐसे पूछा जाता है। तो संथाल जनजाति झारखंड, ये संथाल जनजाति से कुछ याद आ रहा है साथियों? नहीं तो करंट का अपडेट है, याद रखिएगा। हमारे वर्तमान की रा, हमारे राष्ट्रपति, ठीक है, भारत की प्रथम नागरिक के रूप में जिन्हें आपका जो चुनाव में जीती है अभी, वो है आपके द्रौपदी मुर्मू जी। द्रौपदी मुर्मू जी जो हैं वो संथाल जनजाति की हैं। और याद रखिएगा कि भारत की पंद्रहवीं नंबर की ये राष्ट्रपति बनी है और आज़ाद भारत, आज़ाद भारत में ये आपकी जन्मी है आपका उन्नीस सौ अंठावन के समय में, ठीक है। और सबसे युवा राष्ट्रपति है हमारे भारत की, भारत की प्रथम आदिवासी आपकी कौन है, आ, आपकी राष्ट्रपति। क्लियर? तो इसे नहीं भूलना है, ठीक है। इसे जो है उसका आसपास का राष्ट्रपति से प्रश्न पूछा है भाई बहुत सारा, ठीक है। तो आइए देखिए, संथाल जो है झारखंड में है, तो क्या हो जाएगा, एक अथरी, एक अथरी कहाँ कहाँ दिख रहा है, एक ही जगह दिख रहा है भाई, आ जाओ आगे बढ़े, ठीक। संथाल जनजाति झारखंड, तो यही होगा इसका आंसर। आगे बढ़े, आइए सही संबंध जोड़ लेते हैं, चलो ठीक है। भील जनजाति, भील जनजाति कहाँ मिलती है? अरावली पर्वत श्रृंखला वाले क्षेत्र में, विंध्याचल सरपुड़ा सतपुड़ा वाले क्षेत्र में। खरिया जनजाति मयूरभंज की पहाड़ी, ठीक है। टोडा जनजाति नीलगिरी क्षेत्र में, मतलब आपका <clears throat> नीचे में मिलेगी। रांची का पठार में उरांव मिलेगा, इतना तो क्लियर है। तो ये होगा इसका आंसर, क्या होगा, चार तीन दो एक, कहाँ है, कहाँ है, ये है, ठीक है, फोकस खराब रहता है भाई इधर से मेरा। क्लियर, आगे बढ़े। ये साथियों मैंने ये प्रश्न आप लोगों को करवाया है, ये वाले ऑप्शन आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, ये आप लोगों के लिए चैलेंज है, याद रखिएगा। इसका आंसर आप लोगों को देना है। ये आपका हिल स्टेशन या पर्यटन स्थल से संबंधित प्रश्न है, तो इसका आंसर ज़रूर आप कहाँ दें कमेंट बॉक्स में। बहुत सारा मैंने आप लोगों को चीज़ से पूछा है, तो पॉज कर लें, देन उसके बाद जो है कमेंट बॉक्स में जो है आंसर दे सकते हैं। और साथियों इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।